हेलो दोस्तों, welcome back to study with Tiwari channel. तो गाइज मैं आपको इसमें जो विगत परीक्षाओं के महत्वपूर्ण क्वेश्चन कराऊँगी। तो इसमें यदि आपके पास टाइम नहीं है, समय नहीं है, तो मात्र मैं आपके लिए इसमें पंद्रह क्वेश्चन कराती हूँ, है ना। पंद्रह क्वेश्चन का एक सेट रखते हैं, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन करते हैं प्रत्येक दिन। शाम को, शाम इवनिंग में आपको मेरी क्लास मिल जाया करेगी, उसमें मैं आपको विगत परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं पंद्रह क्वेश्चन डेली कराऊँगी, तो आप क्लास से जुड़े रहें। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने मित्रों के साथ भी इस क्लास को शेयर किया करें। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं, ठीक है ना। इसमें राइट आंसर भी है, लेकिन आपको इसकी ओर ध्यान नहीं देना है। राजस्थान दिवस मनाया जाता है, तो गाइज आप इसको देख सकते हो कि प्रत्येक एग्जाम में कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो रिपीट होते हैं, इसलिए हमें विगत परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको ज़रूर देखना चाहिए। इनसे हमें प्रॉफिट ही होता है, लॉस नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं इस क्वेश्चन को कितनी बार कितने एग्जामों में पूछा गया है। ग्राम विकास अधिकारी 2021 में भी पूछा गया है। अब आपको पता है 2022 चल रही है तो अभी पूछा गया है, कुछ दिनों के बाद दिसंबर में पूछा गया था। पीएसआई एग्जाम में भी पूछा गया है, सेकंड ग्रेड में भी पूछा गया है, पटवार में भी पूछा गया है और इसमें राजस्थान पुलिस में भी पूछा गया है, छात्रावास अधीक्षक में भी पूछा गया है और सीआईडी में भी पूछा गया है। तो राजस्थान दिवस कब मनाया जाता है? सीधा सीधा फैक्ट है, 30 मार्च को। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को जो फोर्थ चरण बना था उसमें ये आया था, तो 30 मार्च। और यदि आपसे पूछा जाता एक नवंबर, एक नवंबर पूछता तो एक नवंबर को मनाया जाता है राजस्थान स्थापना दिवस, राजस्थान स्थापना दिवस। नेक्स्ट, नेक्स्ट है इसमें अजमेर राजस्थान का छठा संभाग कब बना? तो ग्राम विकास अधिकारी 2021 में अभी लेटेस्ट पूछा गया है, छठा संभाग कब बना था? तो सिंपल सा याद रखना है आपको, अजमेर राजस्थान छठा संभाग पूछा, यदि जिला पूछता तो ये छब्बीसवां जिला था। 1956 को अजमेर को छब्बीसवां जिला बनाया गया था, लेकिन इसमें पूछा है संभाग, तो छठा संभाग कब बना था? उन्नीस सौ सतासी में, ठीक है, उन्नीस सौ सतासी में। नेक्स्ट, मांड प्राचीन नाम था, तो मांड किसका प्राचीन नाम था? तो इसको आप मांड की जगह आपको क्वेश्चन में बल्लभ भी दे सकता है, बल्लभ प्रदेश भी दे सकता है। तो बल्लभ प्रदेश किसको बोलते थे? तो सीधा सीधा फैक्ट है, जैसलमेर को बोलते हैं। नेक्स्ट, ये क्वेश्चन बहुत ही प्यारा है, बहुत ही अच्छा है। निम्न में से राजस्थान के संलग्न जिले कौन से हैं? आप इसको शायद नहीं समझ पाए कि इसका अर्थ क्या है। संलग्न का मतलब होता है कि एक ही साइड में, ठीक है, इस प्रकार से, किस प्रकार से, जैसे कि हनुमानगढ़ हुआ, ऊपर से इस प्रकार से चलते हैं, जैसे कि यहाँ पर हनुमानगढ़ हुआ, फिर गंगानगर हुआ, फिर बीकानेर हुआ, फिर जैसलमेर हुआ, फिर बाड़मेर हुआ, इस प्रकार से चलते हैं, फिर जालौर हुआ। इस प्रकार से एक सीक्वेंस से, एक क्रम से क्रम से तो आप देख सकते हैं सिरोही सिरोही इधर है, बाड़मेर और जैसलमेर तो ये तो नहीं है, ठीक है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। तो आपके पास मैप होगा तो आप मैप में मैच कर सकते हो। एक लगातार क्रम से जो जिले दे रखे हैं उनका सही युग्म है सी विकल्प। नेक्स्ट है इसमें गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले का गठन कब हुआ? तो पटवार अभी 2021 में भी पूछा गया ये क्वेश्चन है, गंगानगर से हनुमानगढ़ जिले का निर्माण कब हुआ था? तो सिंपल सा फैक्ट है, चौरानवे में हुआ था, 94 में, तो बारह सात चौरानवे, बारह सात चौरानवे। ओके, नेक्स्ट है इसमें राजस्थान में करौली जिले का गठन कब हुआ? तो देखो ये भी 21 में पूछा है, ये भी 21 में पूछा है। तो राजस्थान में करौली जिले का गठन उन्नीस सौ सतानवे में हुआ था, 97 में, उन्नीस सात सतानवे। तो इसको ऐसे याद रख लेना, उन्नीस सात सतानवे और उसका हुआ था बारह सात चौरानवे। नेक्स्ट, नेक्स्ट है इसमें, ये तो सिंपल है, राजपूत, राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो सर्वप्रथम पूछा है, तो राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? जयन में पूछा गया है ये, तो किसने किया था? जॉर्ज थॉमस ने, 1800 ईस्वी में जॉर्ज थॉमस ने किया था। नेक्स्ट, कर्नल जेम्स टॉड द्वारा लिखित analysis and antiquities of Rajasthan पुस्तक में टॉड ने इसका दूसरा नाम क्या दिया? तो आप देख सकते हैं इसमें, अब आपको पता है ये कब आई थी, अठारह सौ उनतीस में छपी थी, तो इसी का दूसरा नाम क्या था? तो सिंपल सा है, यदि आपने पढ़ा भी होगा, इसकी दो पुस्तकें थी, ठीक है, तो इसमें से कौन सी थी? इसका नाम था the central and western Rajput state of India, the the central and western Rajput state of India इसी का दूसरा नाम था। आठ क्वेश्चन हो गए। अब इसमें नौवें नंबर का जो क्वेश्चन है, राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस अभिलेख में हुआ है? तो राजस्थान शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम पूछा है इसमें, पहली बार किस अभिलेख में हुआ था? घटियाला शिलालेख, बसंतगढ़ अभिलेख, कुंभलगढ़ प्रशस्ति या रणकपुर प्रशस्ति? तो ये तो दोनों विकल्प नहीं। अब आपको पता है घटियाला अभिलेख में किसका वर्णन हुआ है? प्रतिहार वंशों का हुआ है, तो इसमें आएगा बसंतगढ़ अभिलेख में राजस्थान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग हुआ है।
राजस्थान शब्द का प्रयोग हुआ है, ये देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है। राजस्थान शब्द का प्रयोग हुआ है मोहनोर्थ नरसिंह ख्यात में, या वीर भाण का राजरूपक, या ए बी दोनों, या ए बी दोनों गलत, तो दोनों में हुआ है। बीएसटीसी एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये। बीएसटीसी एग्जाम में राजस्थान के किस जिले को जालंग प्रदेश के नाम से जाना जाता है? तो ये तो सिंपल सा है, एनसीईआरटी की किताब कक्षा छः पाठ नंबर दो, पाठ नंबर दो में जो फर्स्ट पेज है, फर्स्ट पेज के बाद जो सेकंड पेज है उस पर मिल सकता है ये क्वेश्चन। जालंग प्रदेश किसको बोलते से? बीकानेर को। नेक्स्ट, उदयपुर जिले का पुरातन नाम क्या था? उदयपुर जिले को क्या बोलते थे? ये भी एनसीईआरटी बुक कक्षा छः पाठ नंबर दो में भी मिल सकता है आपको। ये दोनों ही क्वेश्चन लेसन नंबर टू से लिए गए हैं एनसीईआरटी कक्षा छः से। तो उदयपुर जिले का पुरातन नाम क्या था? सिबी जनपद। नेक्स्ट, श्री गंगानगर शहर श्री गंगानगर जिला क्षेत्र के किस भाग में स्थित है? तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा? श्री गंगानगर शहर श्री गंगानगर जिले के क्षेत्र के किस भाग में स्थित है? तो सिंपल है, उत्तरी भाग में स्थित है। इसी यहाँ पर ही तो है, उत्तरी भाग में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से अधिकतम भौगोलिक दूरी वाला समूह कौन सा है? मतलब दूर जो स्थित है, जयपुर और बीकानेर, जयपुर और जोधपुर, जयपुर और कोटा। जेल प्रहरी 2018 में पूछा गया है ये अधिकतम दूरी। जिस प्रकार से, इस प्रकार से भारत का, राजस्थान का मैप है ये, ठीक है। इस जगह पर जयपुर है, तो बीकानेर कहाँ पर है? बीकानेर यहाँ है, ओके। जोधपुर कहाँ है? यहाँ पर है। कोटा कहाँ है? या कि जस्ट नीचे ये टोंक बूंदी कोटा यहाँ पर है, उदयपुर यहाँ पर है। तो सर्वाधिक दूर आपको क्या नजर आ रहा है? देखो ये तो इतना है, ये इतना है, ये इतना, ये ज्यादा फासला है इसमें, तो जयपुर और उदयपुर। नेक्स्ट, राजस्थान के नक्शे में निम्नलिखित में से कौन सा सुदूर दक्षिण में स्थित है? तो देखिए इस प्रकार से भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब आपको पता है रीट में नब्बे या सत्तर क्वेश्चन आएंगे, है ना, सत्तर अस्सी के समथिंग आएंगे, तो उसमें कैसे भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। तो सुदूर दक्षिण में, तो इस प्रकार से राजस्थान का मैप है ये, ओके। तो दक्षिण में पूछा है हमसे, तो हम देखते हैं मेड़ता सिटी नागौर, तो नागौर कहाँ पर है? मध्य में है, यहाँ है नागौर, ओके। राजसमंद कहाँ पर है? इस जगह पर है, तिलक जैसा आकार। सोजत पाली कहाँ पर है? पाली कहाँ आएगा? राजसमंद के जस्ट इधर यहाँ आएगा। मारवाड़ जंक्शन कहाँ आएगा? नीचे आएगा, इन दोनों के यहाँ है जोधपुर। मारवाड़ कहाँ पर है? जोधपुर। सबसे दक्षिण में कौन सा होगा? मारवाड़ जंक्शन।
माफ करना, क्या पूछा है इसमें? सुदूर दक्षिण में स्थित है। तो मेड़ता सिटी नागौर राजसमंद, देखिए ये है, दोबारा से देखते हैं। मेड़ता सिटी नागौर यहाँ हो गया, सोजत पाली ये यहाँ हो गया, मारवाड़ जंक्शन ये यहाँ हो गया, मारवाड़ जंक्शन तो उधर ही आएगा यहाँ पर। और फिर पूछा है राजसमंद, तो ये नीचे नीचे गया, सही बात है। सोजत से थोड़ा इधर है तो इसमें आएगा राजसमंद। नेक्स्ट, उत्तर दक्षिण विस्तार किस जिले में है? उत्तर और दक्षिण पूछा है, उत्तर और दक्षिण, ओके। तो बताइए किस जिले में होगा? देखिए उत्तर और दक्षिण, इस प्रकार से राजस्थान का मैप है, इधर उत्तर है और इधर दक्षिण है, इधर है पश्चिम और इधर है पूरब। तो बताइए क्या होगा इसमें? दक्षिण, उत्तर दक्षिण बताना है आपको, उत्तर और दक्षिण इस इधर की साइड में। तो झुंझुनू कहाँ है? इधर है, ये तो उत्तर पूरब में कट गया। झालावाड़ कहाँ है? ये दक्षिण में है, दक्षिण पूरब में है, तो ये भी कट गया। ओके, अब भीलवाड़ा और चित्तौड़, तो चित्तौड़ कहाँ है? चित्तौड़ इस जगह पर है, इस जगह पर, ये भी कहाँ है? दक्षिण पूरब में है, ये भी कट गया। और उत्तर दक्षिण में कौन सा है? भीलवाड़ा, तो कौन सा होगा? फर्स्ट विकल्प। नेक्स्ट, आज की इस क्लास में सिर्फ हम सत्रह क्वेश्चन देखेंगे। अगली नेक्स्ट क्लास में ये सीरीज अब आपको लगातार मिलेगी, ठीक है ना, इसी टाइम। रामदेवरा जैसलमेर जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? तो आप देख सकते हैं जेल प्रहरी 2018 में पूछा गया क्वेश्चन है ये। रामदेवरा जैसलमेर जिला मुख्यालय से किस दिशा में स्थित है? तो किस दिशा में स्थित है? जैसलमेर आपको पता है इस दिशा में है, तो यहाँ पर भी ये किस दिशा में स्थित है? रामदेवरा, तो किस दिशा में स्थित है? पूर्व दिशा में, पूर्व दिशा में। तो ये थे सत्रह क्वेश्चन विगत परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चन है सारे के सारे। आई होप आपको ये सेशन बहुत ही अच्छा लगा होगा। ये फर्स्ट टेस्ट सीरीज है और यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और अपने मित्रों के साथ इसको शेयर ज़रूर किया करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी प्रकार के विगत परीक्षाओं में पूछे गए क्वेश्चनों के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye, take care all of you.